हाय गाइस, तो ये होगी एक लाइव ट्रेडिंग वीडियो और आज इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आज कुछ समझाने को है, ठीक है। तो सबसे पहले तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, राइट। वो बात ख़त्म, वहीं पर अपडेट आती है, ठीक है। अब मैं ट्रेड कर रहा हूँ आज BANKNIFTY में, तो पहले मैं उसका रीज़न बताऊंगा कि मैंने BANKNIFTY का ट्रेड क्यों बनाया और फिन निफ्टी की एक्सपायरी है, फिन निफ्टी का ट्रेड क्यों नहीं बनाया। देखो मैं इसमें दिखाता हूँ आपको, फिन निफ्टी, ठीक है। ये स्ट्रैडल प्राइसिंग है, जो कि मतलब जैसे एट द मनी जो होता है उसकी प्राइसिंग, ठीक है, कि मार्केट क्या एक्सपेक्ट कर रही है। कल की हमारी क्लोजिंग हुई थी एक सौ बीस रुपये पे, कि एक सौ बीस रुपये का हम प्रीमियम पे क्लोज हो रहे हैं। हम क्लोज कहाँ हुए थे? यहाँ पर। आज हम खुलते हैं गैप डाउन। अब जब हम गैप डाउन खोले ना, तो प्रीमियम, अगर मैं प्रीमियम दिखाऊंगा कहाँ खुला, ये सौ रुपये पे, ठीक है। अब मेरे को ये था कि भाई सौ रुपये का प्रीमियम तो जस्टिफाइड ही नहीं है फिन निफ्टी के लिए। और आप देख सकते हो विद इन लाइक फिफ्टीन मिनट्स सौ पॉइंट का मूव देकर सौ पॉइंट कैंसिल, ठीक है। पहला ही तीस मिनट में सौ पॉइंट अप सौ पॉइंट डाउन। तो यहीं पर पता लग गया था कि डिसीजन सही है। उसके बाद मैंने पूरा दिन इसको इग्नोर करा क्योंकि ये सौ पॉइंट का प्रीमियम मांग रहा है और मुझे पता है अपसाइड जो इसके ऊपर निकल सकता है, अगर इसके ऊपर निकली मार्केट तो प्रॉब्लम होगी। डाउन साइड में कैस्केड ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन फिर भी कुछ भी हो सकता है फिन निफ्टी के अंदर, ठीक है, क्योंकि तीनों इंडेक्स आज अलग चल रहे हैं। निफ्टी वीकेस्ट है, BANKNIFTY स्ट्रॉन्ग है और फिन निफ्टी बीच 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 में चल रहा है। तो कोई क्लियर एक डायरेक्शन नहीं थी, एक व्यू नहीं था। तो मैंने सीधा सीधा लात मार दी अपने फिन निफ्टी को, तो कि आज मैं ट्रेड नहीं करूंगा इसको, ठीक है। अब आते हैं, मैंने BANKNIFTY को चूज करा। BANKNIFTY खोला है गैप डाउन, ठीक है। गैप डाउन खोल के बाइंग देखने को मिल रही है। हाँ, क्या मतलब है? मतलब है बुलिश। अब बुलिश ट्रेड बनाना था BANKNIFTY में, तो मैंने ट्रेड बनाया था। अभी देखो, अभी जो मेरा एडजस्टमेंट करने के बाद ट्रेड है, इसमें तो पाँच हज़ार का रिस्क है और पचास हज़ार कमाने का। ये आफ्टर एडजस्टमेंट है, इससे पहले ट्रेड कुछ इस तरह था। अच्छा, ये होगा नहीं, एक सेकंड रुको, मैं अभी स्टॉक मॉक में डाल के आपको दिखाता हूँ। तो मेरा ट्रेड था कुछ इस तरह, ठीक है, और डिप्लॉय करा था मैंने। अब क्या हुआ है, मार्केट में मेरे को सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है और नेट प्रॉफिट जो उसमें मैक्सिमम लॉस था वो था उन्नीस हज़ार रुपये और मैक्सिमम प्रॉफिट था सेवेंटी वन। तो मैंने पूरा का प्रॉफिट कम करा, लॉस कम करा और इस ट्रेड को एडजस्ट करके ऐसे बना दिया।
यहाँ पर। अब इसमें क्या है, मैं ऐसा ट्रेड क्यों बनाया, अगर हम प्रीमियम जाके देखेंगे ना तो ओवरऑल प्रीमियम सारी चीज़ों के कम है अभी, ठीक है। तो मुझे क्या लग रहा है कि किसी भी साइड एक्सपेंशन आ सकता है, अपसाइड भी आ सकता है, डाउन साइड भी। ज़्यादा डर मेरे को अपसाइड की तरफ है क्योंकि हम पहली स्ट्रेच हो चुके हैं, ठीक है। बट फिर भी you never know किस साइड स्पाइक आएगा, क्योंकि ये प्रीमियम जो है ये बहुत ही कम है करंट मार्केट सिनेरियो के हिसाब से। 180 ट्यूसडे के बीच दिन में देखो अभी साढ़े बारह हो रही है, साढ़े बारह पे फिन निफ्टी कह रहा है कि मैं सिर्फ 50 पॉइंट हिलूंगा। अब ऐसा कौन मान सकता है कि फिन निफ्टी जैसी चीज़ सिर्फ 50 पॉइंट हिलेगी, जो कि एक एक दो दो मिनट में अगर मैं यहाँ पे भी देखोगे आप ट्वेंटी वन वन हंड्रेड से ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड, दो सौ पॉइंट भाई पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट में, तो कहाँ इस चीज़ पे तुम 50 पॉइंट के लिए बेट लेके बैठे हो कुछ, ठीक है ना। तो ऐसा ट्रेड बना रखे हैं, बाकी मैं आपको अपडेट कर दूंगा, कुछ होगा तो आज ही डाल दूंगा ये वीडियो, और कल जब इसका एक्सपायरी है इस ट्रेड की तब मैं फिर से एक और वीडियो बना दूंगा ताकि आप और समझ पाओ कैसे मैनेज करूंगा अगर प्रॉफिट में जाएगी, कैसे मैनेज करूंगा अगर लॉस में जाएगी। बाकी ये चीज़ ध्यान रखो कि ये पाँच हज़ार रुपये सिर्फ zero point two five percent का लॉस है मेरे कैपिटल पे, तो ऑब्वियसली मेरे को इतनी स्ट्रेस नहीं होगा, मैं आराम से इसको होल्ड कर सकता हूँ, ठीक है। जो कि असली की फैक्टर है एक ट्रेड को सक्सेस में लाने के लिए कि आप उसको होल्ड करने का दम रखते हो। अब ये पचास हज़ार होता तो हो सकता है टेंशन हो रही होती, लेकिन क्योंकि फिफ्टी सेवन हंड्रेड है तो इतना वो डर है नहीं खास, राइट। तो करता हूँ मैं आपको अपडेट जैसे भी हुआ। हाय गाइस, तो आ, मैंने एक ट्रेड लिया था फिन निफ्टी के अंदर, ठीक है। जैकपॉट ट्रेड था, मतलब अगर आप देख सकते हो एक बुलिश स्प्रेड बनाई थी, उसमें क्या था कि हज़ार बारह सौ का लॉस था और चौदह पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट था, बट वो ऑब्वियसली नहीं हुआ क्योंकि मार्केट ने मूव नहीं दिया। But it is what it is, ये इतना सा तो करना पड़ता है क्योंकि थोड़ा अपने आप को मेंटली भी थोड़ी चिल कम हो जाती है। बाकी कल के ट्रेड की बात करूँ तो कुछ मार्केट क्लोज हुई है forty seven five sixty two पे। हमारा ट्रेड देखो हज़ार रुपये का लॉस है इसमें, बट हमारा ट्रेड कुछ इस तरह है फिलहाल। फिफ्टी सेवन हंड्रेड है लॉस के लिए, ठीक है, फिफ्टी फोर थाउजेंड है टू मेक, राइट। अब बात आती है कि ये कैसे हो सकता है, मतलब क्या हो सकता है मार्केट में। देखो जो प्रीमियम चल रहे हैं ना अभी, ये देखो तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये कुछ भी नहीं होते, और वन सेवेंटी ना वेडनेसडे की मिड वेज मिड वेडनेसडे को प्राइस होता है, और ये ट्यूसडे ट्यूसडे क्लोजिंग पे प्राइस है निफ्टी का, तो प्रीमियम विक्स बारह के नीचे है, प्रीमियम बहुत ही कम है। तो कल किसी भी साइड एक्सपेंशन आ सकती है, या तो अपसाइड या तो डाउन साइड। डाउन साइड आएगी तो कितने का लॉस होगा, छः हज़ार रुपये का, zero point two five percent का। अपसाइड आएगी तो दो ढाई परसेंट का प्रॉफिट होने का चांस बन सकता है। इसीलिए ये ट्रेड मेरे लिए परफेक्ट है। बाकी कल की कल देखते हैं क्या होता है, और मैं आपको तब अपडेट कर दूंगा। ये मैं आज अपलोड कर दूंगा, बाकी वो कल आ जाएगी। Thank you.